खबर गाजी पूर से है जहां बीएशपी संसद अफजाल अंसारी ने कहा कि आलू का शमर्थन मुल्य तै करने में सरकार ने बड़ी ही दरिया दिली दिखाई है उन्होंने कहा कि समर्थन मुल्य से किशानों की आधी लागत भी नहीं निकलेगी उन्होंने सरकार से आलू का समर्थन मुल्य कम से कम 1200 रुपय करने की मांग की एक सवाल के जबाब में अफजाल अंसारी ने नौरात्री पर दुरगा सब्तसती और रमायर के पाठ के निरणाय पर भी बोले उन्होंने कहा कि मैं मुख्यमंत्री के इस निरणाय का श्वागत करता हूँ उन्होंने शावीत किया है कि वो राजनेता से पहले मठ के मठा धीस है लेकिन उन्हें अन्य धर्मों की विशेश पूजा के लिए भी एलान करना चाहिए बता दे किसांसद अफजाल अंसारी गाजीपूर पत्रकार एशोशियेशन के बहवन निर्मार कारे को देखने पहुंचे थे अच्छा सवाल है आपका पहत्रीम सवाल है पहुद बड़ी दर्या दिली दिखाया है सरकार ने उत्तर प्रदेश किया आपने भी पढ़ा होगे छे सव कुछ रुपिया उन्हों ने किस बचाते हैं कुंटर का रेट टाय किया गोरे करें तो यह सारे छे सव रुपे कुंटर और एक तरफ यह मानी मुपंदी निका एलान है लेकिन देश के यशश्वी प्रधानमंत्री जी करते हैं कि हम तो किसानों की आए दोगुना करेंगे और आलू की पैदावार में मेरा दावा है कि बारा सो रुपे कुंटर से कम पर अगर खरीद होगी तो लागत का आधा है किसान को नेगे लेगा कौन है वो डो चिन्हों ने आप पो ये बता दिया इक कुंटर लालू पैदा करने के लिए किसानों का हम अगर सारे छे सो रुपे बता लेंगे तो हमारा उपकान तरह है यह क्या बार्ट है ताड़े 600 रुपे तुंटर इस पर पुरर मिचार होना चाहिए हम अपसोस के साथ आपको बता सकते हैं इसलिए बता सकते हैं कि हम पार्लामेंट की जो इस्टैंडिंग कमेटियां होती हैं उन्में अग्रिकर्चर कमेटि के हम भी सदर्स हैं किसानों के साथ तो नाइंसाफी और बहिमानी है जो फाइलों में है उसको अंगेंदा कभी उसकी सचाई नहीं कहुंची आपको बटाए एक बिहारी मजदूर की दिन की मजदूरी क्या है आपको मैं बताना चाहता हूं कि हमारी सरकार की निगाव में एक किसान को अगर वो अपने खेट में काम करता है उसकी पत्नी उसका बेटा या उसकी मां काम करती है तो जब यह सवाल आता है कि आखिर वो जो तिन भर खटे उसकी मजदूरी को इसमें काउंट की दिये और उसके खाद का बीच का पानी का मुलित और तम निर्धारित कीजिए कि लाड़त क्या थी तो मलू में कितना हूं? एक किसान के लिए एक कितना रेट तै हुआ? नाइंटी टू रुपीस अब बान्वे रुपिया एक किसान को एक दिन के मजदूर और जब आगे कालम पढ़िएगा उसको जस्टिफाई किया कैसे का के चुकि यह आप परशिक्षित आप परशिक्षित लेवर है इस लिए इसकी दिहारी नाइंटी टू रुपीस मेरा क और चैलेंज के साथ कि बड़े बड़े आफिसों में बैठे होगे यह आईए इस आफिसर्स यह ब्यूरोकेट्स यह किसी उनिवर्स्टी में जाके दिए ले लेकिन किसान को खेटी के मामने में अगर आप यह कहोगे कि यह अब परशिक्षित है तो इससे पुरी काली नही है आपके वैज्यानिक क्यों नहीं बता सकते हो हमारे किसान बता लेता है वो एक पार आसमान की तरफ उठांकर के दिकाह देखता है और वो कहता है कि दिन में बद्दर रात नहीं बद्दर अब वहें पुर्वया जबर जबर धाक कहें कुछ हो नी होई ना खोड़के सब्दर रखे इस तरह के किसानों ने वह दो बना रखे हैं और उसकी समझ का पैमाना आपके वज्यानिकों के समझ के पैमाने से बी अच्छा है आपकर आप पर शिच्चित है इसलिए बान्बे रुपया तो जब बान्बे रुपया दिहारी वह तै होगी तो हमारे भीज क हमारे खाज की, हमारी जमीन की, और हमारे परिशरम की, हमने जो पाणी दिया उसकी, आप मुले दिर्दारित करने हैं, कितनी इमान दारी बढ़ते होंगे, इसी लिए आपने सारे 600 रुपे कुंटल करेक आलू करते किया, बापस लीजिए इसको, और 1200 रुपे कुंटल के दिये और जल्दी शुरू करिए, यह ऐसी कच्ची फसल है, जो देखते देखते इस धूर्प में और इस गर्मी में सर जाएगे, बर्बाद हो जाएगे, यह मेरी अपीर है, आपका बहुत अच्छा सवाल है, मैं उनकी इस निड़ाय का स्वागत करता हूँ, वो एक मठ से जुरे हुए करती है, वो स्वैं बार-बार सावित करते हैं कि वो राजनेटा बाद में है, लेकिन पहले एक मठ के मठा धीस है, तो एक धार्मिक व्यक्ति को, और उस हैसियत से उनका जू फैसला है, वो तो स्वागती हो गया है, उसमें शिर्फ एतना आपके माध्यम से जोड़ना चाहता हूँ, कि दिन को बड़ा करिए, यह भारत है, आप अपने आपको दुनिया में जाते हो, तो करते हो, अपनी शुनता का दंका हो जाते हो, आप एलान करिए इसके साथ ही साथ, या जब समय आये तो एलान करिए, कि अन्य धर्मों के दूग भी, जब अपने आराध का, कोई ऐसा उसर आएगा, जब उसकी कोई विशेश पूजा करेंगे, या उसकी कोई विशेश इबादत करेंगे, तो उसके लिए भी राज सरकार के खजाने से, और राज सरकार के मुपिया की हैसियत से, तमाम दिसान देश चारी किये जाएगे, ताकि सभी धर्मों का, देश में रहने वाले सभी धर्मों का, सम्मान हो सके, और सभी तरह के लोगों में एक संतुन रहे,